आज का DowJones, आज का Nasdaq और S and P 500, Russell 200 और कल का Nifty50 और NiftyBank. अभी भी समय है, अमेरिकी स्टॉक मार्केट का असर कल भारतीय बाजारों पर क्या होगी, इसी की आज हम चर्चा करेंगे। और Nifty50 का क्या लेवल रहेगा कल, NiftyBank का क्या लेवल रहेगा और Nifty50 के कौन सा स्टॉक आपको कमाई करके देगा, यही हम आज आपको बता रहे हैं। चलिए सबसे पहले Nasdaq जान लें। Nasdaq जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ी इंडेक्स सेक्टर है, जैसे कि हमारा IT, NIFTY IT, NIFTY IT और Nasdaq. इसका मतलब साफ है दोस्तों कि कल का स्टॉक मार्केट NIFTY IT आपको जरूर देखना चाहिए। NIFTY IT के जितने भी स्टॉक्स हैं, TCS, Infosys, Wipro, Tech Mahindra और भी मिड कैप के स्टॉक्स हैं, मिड कैप स्मॉल कैप के IT stocks हैं, मिड कैप के IT stocks हैं और लार्ज कैप के स्टॉक, सभी के सभी रडार पे कल IT stocks जरूर होना चाहिए। कब तक वो भी हम बता दें आपको, 11 बजे तक कल का NIFTY IT 11 बजे तक आपको कमाई करके जरूर दे सकता है, ये जहां तक हमारी एनालिसिस बता रही है। NiftyBank की बात करें, Nifty50 की बात करने से पहले इसका मतलब कि NIFTY IT जब सपोर्ट करेगा Nifty50 को, अगर उसमें निफ्टी फार्मा और निफ्टी एफएमसीजी और निफ्टी ऑटो ने सपोर्ट कर दिया तो Nifty50 कल फिर एक बार लगभग सवा सौ पॉइंट ऊपर जाने की तैयारी कर सकता है। और नहीं तो क्या होगा, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। NiftyBank की बात कर लें दोस्तों। NiftyBank की जहां तक बात करें तो NiftyBank भी अच्छा खासा रिजल्ट दे रहा है। और ये आपको ये भी बता दें कि ये भी 11 बजे तक 100% आपको NiftyBank भी कमाई करके देगा। और NiftyBank की कौन-कौन सा स्टॉक्स है, लार्ज कैप में, मीडियम ला कैप में और स्मॉल कैप में, सभी के सभी NiftyBank और बैंक निफ्टी सभी के सभी स्टॉक्स रडार रडार पे कल रहेंगे। और Sensex के 30 स्टॉक जो है आपको वो भी हमारे रडार पे रहेंगे। और उसमें से Sensex के 30 स्टॉक्स में से कौन सा स्टॉक आपको कल कर कमाई करके देगा वो भी हम आपको बता रहे हैं दोस्तों। चलिए Nifty50 की बात कर लें। Nifty50 आज दोस्तों सोलह हज़ार एक सौ सतासी रुपया का बॉटम बनाया और टॉप सोलह हज़ार तीन सौ उनसठ। मज़ा आ गया दोस्तों। सोलह तीन सौ पचहत्तर का टारगेट था, एक्टिव नहीं हुआ, कोई बात नहीं है, कल कर लेंगे। लेकिन उसके पहले हंड्रेड परसेंट जानना जरूरी है कि क्या हमारा Nifty50 कहता है। और ये पचास स्टॉक जो आज 125 का लेवल करना था, जिसमें 60 पॉइंट ही आया। सोलह दो सौ छत्तीस, सोलह हज़ार दो सौ छत्तीस का बेस बना हुआ है Nifty50 का। और ये बेस अगर तोड़ता है, ऊपर की तरफ जाता है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं, सॉरी सॉरी बेस सोलह हज़ार दो सौ अंठानवे का बेस बना हुआ है। और अगर ये ऊपर की तरफ बेस तोड़कर जाता है तो समझिए कि पहला रेजिस्टेंस आता है सोलह हज़ार तीन सौ नब्बे, दूसरा रेजिस्टेंस आता है सोलह हज़ार चार सौ चालीस और तीसरा रेजिस्टेंस आता है सोलह हज़ार पाँच सौ पच्चीस, चौथा रेजिस्टेंस सोलह हज़ार छः सौ साठ का लेवल जा सकता है। तो सोलह हज़ार चार सौ पचास पे हम डन करते हैं। सोलह हज़ार तीन सौ पचास से लेकर सोलह हज़ार चार सौ पचास के बीच में Nifty50 रहना चाहिए। और लेकिन कुछ अगर NIFTY IT support किया और उसके बाद बाकी स्टॉक्स जो पैंतीस छत्तीस स्टॉक्स जो है अगर सपोर्ट नहीं किया, रिलायंस का इसमें सबसे बड़ा योगदान रहेगा, एच डी एफ सी का रहेगा, एस बी आई का रहेगा, तो ये जान लीजिए सपोर्ट इसका बन रहा है सोलह हज़ार दो सौ चालीस पहला सपोर्ट, दूसरा सपोर्ट इसका है सत्रह हज़ार सॉरी सोलह हज़ार एक सौ पचास का और तीसरा सपोर्ट इसका है सोलह हज़ार नब्बे का। ये है NIFTY50 की प्रिडिक्शन। अब आइए NiftyBank की भी बात कर ले दोस्तों। NiftyBank क्या कहता है कल के लिए, वो भी जानना जरूरी है। NiftyBank NiftyBank क्या कहता है, NiftyBank कल के लिए क्या बोलता है वो भी हमको जानना जरूरी है। जो आज होना चाहिए वो तो हुआ नहीं, अगर कल होता है तो समझ लीजिए कि बहुत बड़ी आपको एक कमाई का जरिया मिल जाएगा और ये मिलना भी चाहिए, क्योंकि NiftyBank NiftyBank आज बॉटम बनाया दोस्तों पैंतीस हज़ार एक सौ दस का और पैंतीस सात सौ इकसठ का टॉप बनाया और आकर बंद हुआ पैंतीस हज़ार सात सौ बीस रुपया। अब ये क्या है कि तीन सौ इकसठ रुपया का हरियाली लेकर बना हुआ है। अब आइए कि बेस इसका क्या बन गया, पैंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपया का ये बेस बन गया इसका। और रेजिस्टेंस अगर जाता है तो ये जान लीजिए कि पैंतीस हज़ार नौ सौ का पहला रेजिस्टेंस, दूसरा रेजिस्टेंस आपको छत्तीस हज़ार तीन सौ का, तीसरा रेजिस्टेंस छत्तीस हज़ार नौ सौ का, और ये रेजिस्टेंस बरकरार हो सकता है। लेकिन अगर बैंक ने H D F C, S B I, Axis, I C I C I जिस रफ्तार से चल रहे हैं नहीं साथ दिया तो इसका सपोर्ट जान लीजिए नीचे की तरफ अगर जाता है तो आपको बनेगा ये पैंतीस पाँच सौ चालीस और दूसरा सपोर्ट है इसका पैंतीस दो सौ और तीसरा सपोर्ट छत्तीस हज़ार सॉरी पैंतीस हज़ार का। ये है NIFTY50 का, नहीं NiftyBank का। NIFTY50 और NiftyBank दोनों का हमने बता दिया। अब रह गया कि कौन सा स्टॉक आपको कमाई करके देगा कल, वो भी जानना जरूरी है। तो सबसे पहले NIFTY50 का देखेंगे दोस्तों, उसमें पहला नाम आता है आपको आईआरसीटीसी, कोटक महिंद्रा बैंक जरूर देखना है और एसबीआई। इंश्योरेंस सेक्टर के stocks HDFC life, SBI life और एलआईसी जैसे स्टॉक को, जीआईसीएल, Mahindra and Mahindra automobiles, Tata motor और Ashok Leyland Eicher motor. DCM Shriram को भी देखेंगे कल और एल्केम फार्मा के साथ साथ हम सन फार्मा को भी नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि सन फार्मा निफ्टी फार्मा का साथ देने वाला है। और कल का दिन Nifty pharma, IT, NIFTY IT और इसके अलावा NiftyBank में एक बैंक आपको ज़रूर देखना है जिसका नाम है Kotak Mahindra bank, ICICI bank, HDFC bank, जो आपको आपको रडार पे रखना चाहिए। Adani enterprises, Adani power, Tata power, Adani total gas, ONGC, Reliance जैसे स्टॉक को भी आपको अपने रडार में कल देखना जरूरी है। तो चलिए कल देखते हैं नौ बजकर पंद्रह मिनट पे स्टॉक मार्केट, भारतीय स्टॉक मार्केट क्या DowJones और Nasdaq की तरह ग्यारह बजे तक कमाई करके देगा, कितना असर होगा आज का विदेशी बाजार देखकर भारतीय स्टॉक मार्केट में क्या ऐसी ही हरियाली दिखेगी, तो बहुत ही अच्छी की बा, अच्छी बात है। और प्री एक्सपायरी थर्सडे को एक्सपायरी, वीकली एक्सपायरी है, उसके एक दिन पहले पता चल जाएगा कि एक्सपायरी के दिन बृहस्पतिवार को, मतलब कि 21 तारीख को NiftyBank और Nifty50 का क्या रंग रहेगा, कल ही पता चल जाएगा दो बजकर तीस मिनट में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आज जन्म लेने वाले सभी 19 जुलाई को जन्म लेने वाले सभी को हृदय से M B A B K Singh जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, चिरंजीवी भव।